हेलो दोस्तों, welcome back to another video. दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं Property Rights for women, यानी कि दोस्तों प्रॉपर्टी के इन चार अधिकारों के बारे में कि महिलाओं को जरूरी पता होने चाहिए, यानी कि सबको, हर महिला को इन प्रॉपर्टी से रिगार्डिंग जो राइट है जरूरी सबको पता होने चाहिए, जो कि आपको आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं कि महिलाओं के लिए प्रॉपर्टी में कौन-कौन से अधिकार होते हैं। तो दोस्तों चैनल पर नए हैं तो, तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस आपको और कहीं नहीं मिलने वाले। हम आपके लिए time to time daily videos provide करवाते हैं। तो सबसे पहले जैसे हम जानते हैं कि आजकल महिलाएँ अपने अधिकारों को लेकर बहुत जागरूक हो रही हैं, लेकिन फिर भी कई बार ऐसा होता है कि उनके जो, अ, हिस्से की जो प्रॉपर्टी होती है, उनके जो हिस्से की प्रॉपर्टी जो मिलने वाली है उस पर कोई और या फिर कोई और व्यक्ति अपना अधिकार गलत तरीके से जमा लेता है, जिसके बाद उन महिलाओं को कई परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो आपको बता दें कि अगर आप भी एक महिला हैं और आपको अपने प्रॉपर्टी से जुड़े हुए कुछ राइट्स पता होंगे तो आपके साथ कोई भी धोखाधड़ी करके आपके हिस्से की प्रॉपर्टी पर कब्जा नहीं कर पाएगा। और अगर आप इन अधिकारों के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें बिना स्किप किए, ताकि कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपसे मिस ना हो। तो सबसे पहले हम बात करेंगे मैरिड वुमेन प्रॉपर्टीज एक्ट 1874 की। आपको बता दें कि मैरिड वुमेन प्रॉपर्टीज एक्ट 1874 के सेक्शन 6 के अकॉर्डिंग अगर किसी महिला का पति उन, उसकी सेविंग, सैलरी या प्रॉपर्टी पर अपना हक जमाता है तो उसे ऐसे करने का कानूनी अधिकार नहीं होता है। और इसके साथ साथ आपको यह भी बता दें कि अगर वाइफ की प्रॉपर्टी पर यानी कि पत्नी की प्रॉपर्टी में किसी भी तरीके का अगर कोई ब्याज पाती है, अगर किसी की वाइफ की जो प्रॉपर्टी है उस पर अगर उसे किसी प्रकार का कोई ब्याज मिलता है तो भी पति का उसमें कानूनी रूप से कोई अधिकार नहीं होगा। लेकिन, लेकिन अगर पत्नी अपनी इच्छा के अकॉर्डिंग उसे हक देती है तो वो इस कानून के खिलाफ नहीं होता। दूसरी बात, अगर पत्नी के नाम पे है प्रॉपर्टी, अगर पति और पत्नी एक प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं तो हिंदू विवाह अधिनियम की धारा 14 के अकॉर्डिंग अगर प्रॉपर्टी की रजिस्ट्री में नाम जो है अगर पत्नी का है तो पत्नी का उस पर पूरा हक होता है। और इस बात से भी उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता कि उस प्रॉपर्टी को खरीदने के लिए दोनों ने पैसे लगाए हों, ऐसा भी जरूरी नहीं है, चाहे हस्बैंड ने प्रॉपर्टी ली हो, लेकिन धारा 14 के अकॉर्डिंग अगर किसी भी हस्बैंड ने वाइफ के नाम पे प्रॉपर्टी कर दी है तो वो ऑब्वियसली उसकी मानी जाएगी। और अगर प्रॉपर्टी के डॉक्यूमेंट्स में सिर्फ पत्नी का नाम दर्ज है तो कानूनी रूप से वही उसकी हकदार होती है। तो ये राइट सबको जानना जरूरी है, क्योंकि जनरली ऐसा होता है कि हस्बैंड ने पैसे दिए होते हैं, वाइफ के नाम पे प्रॉपर्टी ले ली होती है, लेकिन जब कभी कोई भी तलाक से रिलेटेड या कोई भी डिस्प्यूट होता है तो वाई हस्बैंड जो है उस पर प्रॉपर्टी को क्लेम करना चाहता है।
तीसरा इंपॉर्टेंट राइट है कि पिता की प्रॉपर्टी पर बेटी का हक। आपको बता दें कि हिंदू उत्तराधिकार संशोधन अधिनियम यानी कि हिंदू सक्सेशन अमेंडमेंट एक्ट 2005 के अकॉर्डिंग अगर कोई फैमिली विभाजित होकर नहीं रहती है तो उस परिवार में बेटी और बेटे का पिता की प्रॉपर्टी में समान अधिकार मिलते हैं। अगर किसी रीजन की वजह से यानी किसी कारणवश अगर पिता की मृत्यु हो जाती है तो बेटी अपने पिता की प्रॉपर्टी में से हिस्सा मांग सकती है और अगर उसे इसका हिस्सा नहीं मिलता है तो वो उसके खिलाफ पुलिस में शिकायत भी दर्ज करवा सकती है। उससे अगला राइट है, अगर खरीदी है कोई प्रॉपर्टी, अगर किसी वुमेन ने, महिला ने खुद की प्रॉपर्टी खरीदी है तो उसके रिलेटेड क्या राइट होंगे। तो अगर कोई भी किसी अगर किसी महिला ने कोई अपने पैसों से प्रॉपर्टी खरीदी है तो वो सिर्फ उसकी ही प्रॉपर्टी होगी और जब चाहे वो अपनी प्रॉपर्टी को अपने हिसाब से बेच सकती है, किराए पे दे सकती हैं या फिर उस प्रॉपर्टी का किसी भी और पर्पस से, उद्देश्य से उसका यूज कर सकती है। इसके साथ साथ अगर किसी और की खरीदी हुई प्रॉपर्टी में महिला ने अपने पैसे भी लगाए हैं, यानी किसी जॉइंट प्रॉपर्टी खरीदी है, किसी और जॉइंट प्रॉपर्टी खरीद के उसमें अपना पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है, तो उस प्रॉपर्टी में भी उसका हिस्सा भी होता है। तो ये थे दोस्तों प्रॉपर्टी से जुड़े कुछ महिलाओं के अधिकार जो कि हर महिलाओं को पता होने चाहिए, क्योंकि काफ़ी टाइम अज्ञानता के कारण या फिर कानूनी अभाव के कारण लोगों को पता नहीं होता है और उनको सफ़र करना पड़ता है, जिसके चक्कर में होगा क्या, सालों साल कानूनी जो केसेस हैं वो कोर्ट में पेंडिंग रहते हैं और इस तरीके से उनको काफ़ी कष्ट जो है सहना पड़ सकता है। लेकिन हर किसी को अगर अपने अधिकार अगर पता होंगे, इसके बारे में जानकारी होगी, तो हर कोई अपने अधिकार का यूज़ करके अपना वकील खुद बन सकता है। तो दोस्तों मिलते हैं जल्दी दोस्तों आपको एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक हमारे चैनल के साथ बने रहिए। वीडियो के रिगार्डिंग माइंड में कोई क्वेश्चन हो, क्वेरी, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए, डेफिनेटली आपका जो आंसर है एज सुन एज पॉसिबल दिया जाएगा। मिलते हैं जल्दी दोस्तों आपको न्यू टॉपिक के साथ। Thanks watching this video.